गाईज अगर आपके चहरे पर भी बहुत पुरानी जाईयां हैं, दाग धबे हैं या फिर पिग्मेंटेशन हैं, तो ट्रॉस्ट मी, आज का मेरा ये वीडियो फॉलो करने के बाद, विदिन आ वीक आपको अपने चहरे पर विजिबल रिजल्ट दिखेगा, यानि एक हफ़ आपको हैरत अंगेश फाय दे, रिजल्ट आपकी स्किन पर दिखने शुरू हो जाएंगे, वीडियो बहुत इंट्रॉस्टिंग है, बहुत सारे लोग अपने जाईयों की ट्रीटमेंट के लिए बहुत सारे पैसे खर्च करते हैं, क्या करते हैं हम इसे बहुत लोग डॉक बेजान और जाईयों से भर जाता है, लेकिन आज का मेरा ये वीडियो ना सिरफ आपके पैसे बचाएगा, बलकि आपके जाईयों को lifelong के लिए एंट करेगा, आपके चहरे से सब चीजे जाएंगी और दुबारा कभी वापस भी नहीं आएंगी, आपका time saving है, आपके पैसे saving है और आपके skin ultimate reserve देगी आपको, तो चलिए, इसके लिए देख लेते हैं, इस वीडियो में मैं आपको क्या बताने वाली हूँ, कैसे follow करना है, लेकिन प्लीज, इस सब चीजों को जरूर follow करेगा, वन वीक तक, उसके बाद आप आगे इसको अपने recording continue जरूर रखेगा, ज बहुत सारे लोगों को जाईयां, pregnancy pills खाने पर हो जाती हैं, जब हम pregnancy stop करना चाहते हैं, या फिर जब हमारी delivery होती है girls की, तब हमें जाईयां की problem आ चाती है, या फिर हम धूप में बहुत जादा रहते हैं, जिसकी वज़से हमारी skin की जो layers होती है न, ऊपर वाली layer और अंदर by layer damage होने लगती है, जिसकी वज़से हमारी skin एकदम burning और जाईयों से भढ़ जाती है, तो अगर आपके साथ भी सारी problems चल रही हैं, किसी भी reason से जाईयां आपके face पर आच चुकी है, boys and girls, कोई भी इसको यूज़ कर सकता है, किसी भी उमर का इंसान इसको यूज़ कर सकता है ना सिरफ यापके जाईयों को दूर करेगी, बलकि अगर आपके चहरे पर धूप से आपका चहरा जुलस चुका है, sunburn हो चुकी है, या फिर pigmentation है, उसको भी reduce करेगी, तो चलिए, जान लेते हैं इस remedy को बनाना कैसे है, लेकिन उससे पहले, अगर आप मेरी चानल पर नए है तो चानल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक और शेर करना तो बिलकुर मत भूलेगा, क्योंकि आज का ये वीडियो शेर करना ना, बहुत सारे लोगों की जिंदिकी को बहतर बना सकता है, उनका confidence बूस्ट करेगा, क्योंकि चहरा ना, इतनी खुबसुरत चीज है ना, क पर ये खीड़ी बनाने के लिए सबसे पहले आपको चोहिए एक आलू, आलू सबसे फहले आपको अच्छे से छीलेना है, छीनने के बाद आपको कद्दुकस करना है और उसका JOOS निकालाना है एक कांच कह बाउल में, एक बार ध्यानर रखेगा जब भी कुई plank निकाल ले आपके जाईयों को बहुत अच्छ तरीके से साफ करेगा और साथ में आपके स्किन से पिग्मेंटेशन और संबन को हटाएगा और अगर आपको जाईयां है पुरानी सी पुरानी तो ट्रस्ट मी आलू में ऐसे कमपाउंड होते हैं आपके स्किन के टेक्स्चर को एकदम करें अपने फूरे फेस पर अपलाए कर लें अपलाए करने के बाद आप घर का काम करते रहें बच्चों को पढ़ाती रहें या जो भी आपका काम है ऑफिशली वो भी कर सकते हैं एक घंटे बात अपना छहरा ठंडे पानी से धोले रात को यह ट्रीटमेंट करने से पहले चहरे पर गरम पानी की स्टीम दें एक जो हैंकी है गरम पानी में डिप करें उसको अपने फेस पर रखें आपके पोर्स ओपन हो जाएंगे उसके बाद कॉटन बॉल डिप करें सेम चीज में और अपने फेस पर अपलाए कर लें एक बात का ध्यान रखने आपने जो अपन चाहे आप घर पर हैं लेकिन हलकी हलकी विंडो से आती हैं और वो हमारी स्किन को डामेज कर देती हैं तो प्लीज इस चीज का ध्यान रखें पानी जादा पीए, स्ट्रेस कम लें, डिफिनिटली आपके स्किन पर बहुत ही जादा डिफरेंस फील होगा, मिलते हैं हसी खुश झाल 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 झाल